नमस्कार फ्रेंड फ्रेंड हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, रोडवेज में जल्द दस हज़ार परिचालकों की होगी भर्ती। तो फ्रेंड, यह भर्ती जो है आप लोगों के सामने जो मैं अभी जानकारी देने वाला हूँ, इसमें मैं कम्प्लीटली आपको बात करूँगा कि कौन सी पोस्ट आने वाली है और यह पोस्ट में आईटीआई के बच्चे फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे और कौन से ट्रेड के बच्चे इसमें फॉर्म को फिलअप करेंगे और ये जो भर्ती आएगी ये किस के माध्यम से ये निकाली जाएगी, सारा कुछ हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपने आईटीआई किया है, fitter, electrician, turner, machinist, welder, तो इन सभी ट्रेड को यहाँ पे मौका मिलने वाला है। आप लोग वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा, सारी जानकारी आपको मिलने वाली है। और आप सभी से मैं कहना चाहूँगा कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे कि आने वाले समय हर एक अपडेट आपको मिल सके। और यह यह जो मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ फ्रेंड, यह अभी दो से तीन दिन पहले की जानकारी है, जो कि आप लोगों को यहाँ पे अखबार के माध्यम से बताया गया है कि रोडवेज में जल्द दस हज़ार परिचालकों की होगी भर्ती, जिसमें जो है यहाँ पे देखिए आपके सामने दिया क्या गया है कि उत्तर प्रदेश के परिवहन राज्य मंत्री स्वतंत्र भार प्रभार दयाशंकर सिंह ने जल्द से जल्द दस हज़ार परिचालकों की जल्द भर्ती कराने के निर्देश दिए हैं। वह गुरुवार को, आप देख सकते हैं, गुरुवार को ही उन्होंने बताया था कि परिवहन निगम के सभागार में वरिष्ठ अधिकारियों एवं सभी क्षेत्रीय प्रबंधकों के साथ समीक्षा बैठक कर रहे थे। उन्होंने कहा कि परिचालकों की कमी से परिवहन निगम की बहुत सी बसें ऑफ रूट हो रही हैं, इससे परिवहन निगम को आर्थिक नुकसान हो रहा है। उन्होंने TECHNICAL STAFF की कमी को भी जल्द दूर करने के निर्देश दिए हैं। तो आप समझ सकते हैं TECHNICAL STAFF में जो है हमारे जो टेक्निकल वाले बच्चे होते हैं आईटीआई, उनकी यहाँ पे ज़रूरत है। आगे मैं सारा कुछ आपको बताऊंगा, ठीक है। तो कमी को जल्द दूर करने के निर्देश दिए हैं। परिवहन मंत्री ने कहा कि बस स्टेशनों के साथ साथ अच्छी क्वालिटी की बसें लोगों को मुहैया कराई जाएं। इसके लिए ज़रूरी है कि वर्कशॉप, अब देख लीजिए यहाँ पे आपके सामने जो वर्कशॉप होता है, वर्कशॉप में बसों की अच्छी ढंग से मरम्मत की जाए, जिससे बसों की छत टपकने की समस्या दूर हो सके। परिवहन निगम की बसों से यात्रा करते समय लोगों को सुखद एवं आरामदायक यात्रा की अनुभूति हो सके। इसके लिए बसों की सीटें व शीशे इत्यादि आदि बेहतर कंडीशन में होने चाहिए। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपकी रोडवेज जो आप लोगों की यहाँ पे भर्ती आएगी वो वर्कशॉप मेंटेनेंस की भर्ती निकलेगी, जिसमें अभी मैंने आपको दो तीन महीने पहले जो है मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें बताया था कि कितनी सीटें आपको जो है बताई गई थी। वहाँ पे तीन सौ बहत्तर सीटें बताई गई थी, जिसमें fitter, electrician, turner, machinist, welder उन सारे ट्रेड को एलिजिबल किया गया था। तो ये भर्ती जो है आपकी जो निकाली जाएगी वो पेट के माध्यम से जो है जानकारी मिल रही है, मतलब यूपी ट्रिपल एस सी जो है कराएगी, ठीक है। और ये भर्ती जो है आप लोग की TECHNICAL STAFF के जरिए रहेगी और ये वर्कशॉप में जो वर्क होता है आईटीआई के जो भी बच्चे होते हैं उनके लिए ये भर्ती निकाली जाएगी। बाकी इसमें जो है जो भी कंडक्टर आदि होते हैं वो तो सारी सीटें निकलेंगी ही दस हज़ार के बीच में, लेकिन हमारी जो आईटीआई मेंटेनेंस के जो भी बच्चे होते हैं उनके लिए भी यहाँ पे सीटें देखने को मिलने वाली है, ठीक है। तो आप सभी के लिए यह एक गुड न्यूज़ है कि आप लोगों को जो भी आईटीआई के जो भी बच्चे हैं उन सभी के लिए यहाँ पे टेक्निकल जो है आप कह सकते हैं कि स्टाफ की भर्ती जो है वर्कशॉप के लिए निकाली जाने वाली है। तो आप सभी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको ये सारी जानकारी मिल सके। और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा। So thank for watching and bye bye.